Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं वही क्वेश्चन कराता हूं जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं और एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन होते हैं। दोस्तों आपकी डिमांड थी कि मैं पार्ट वाइज वीडियो बनाऊँ, तो दोस्तों अब मैं पार्ट वाइज वीडियो बना रहा हूँ। यदि आपने कोई भी पार्ट नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में Maths गणित पार्ट के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आपको पार्ट वाइज जितने वीडियो बनाए हैं सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो जो भी पार्ट आपने नहीं देखा हो वहां से आप देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका दे रखा है, ये संख्या दी गई है पचपन, तिरपन, छप्पन, उनसठ, इकसठ, उनहत्तर और इकतीस। इन संख्याओं का माध्यिका आपसे पूछा गया कि माध्यिका ज्ञात करिए। ठीक है, माध्यिका का मतलब क्या है, सबसे पहले आप इसको आरोही क्रम में लिख लीजिए। आरोही क्रम का मतलब क्या होता है दोस्तों, बढ़ते हुए क्रम में। आरोही क्रम में लिखना है। आरोही क्रम का मतलब क्या होता है, बढ़ते हुए क्रम में। बढ़ते हुए क्रम का मतलब है सबसे पहले छोटी संख्या, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी। तो सबसे छोटी यहाँ पर क्या है, इकतीस है, इकतीस लिख लेंगे। इकतीस के बाद में आप चेक करेंगे क्या है, तिरपन है, तो तिरपन लिख लेंगे। तिरपन के बाद में आप चेक करेंगे यहाँ पर क्या है, पचपन है, पचपन लिख लेंगे। ठीक है, पचपन लिख लिया। पचपन के बाद में छप्पन दे रखा है, छप्पन लिख लीजिए। छप्पन के बाद में क्या दे रखा है दोस्तों, छप्पन के बाद में आपको उनसठ दे रखा है, उनसठ लिख लीजिए। उनसठ के बाद में इकसठ है आपका, इकसठ के बाद में सिक्सटी नाइन है आपका। क्लियर है दोस्तों। पूछ रहा है माध्यिका कितनी संख्या टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात। माध्यिका का मतलब क्या है, मध्य वाली संख्या, बीच वाली संख्या। क्लियर है, माध्यिका का मतलब क्या है, मध्य वाली संख्या, बीच वाली संख्या। तो टोटल संख्या हमारे पास सात है, तो तीन इधर से छोड़ दो भैया, तीन इधर से छोड़ दो, बीच में बचेगी वही तो बीच वाली संख्या हो जाएगी मध्य वाली। ठीक है, तीन इधर से छोड़ दी, तीन इधर से, बीच में क्या बचा आपके पास, छप्पन बचा। यही हो जाएगी आपकी माध्यिका, यही हो जाएगी आपकी मध्य वाली संख्या, बीच वाली संख्या। यही है दोस्तों आपका सही आंसर। क्लियर है, देखिए कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर मैच कर रहा है, यही आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। आपको करना क्या है, सबसे पहले इन्हें आरोही क्रम में लिख लो, बढ़ते हुए क्रम में लिख लो, फिर बीच वाली संख्या निकाल लो, जो बीच वाली संख्या होगी भैया आपकी माध्यिका होगी। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं होगा। थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा होगा कि इतनी आसानी से सॉल्व हो सकता है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन इतनी आसानी से भी सॉल्व हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक सौ बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य अस्सी वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत बताओ। तो हमें क्या पूछा गया है, प्रतिशत लाभ बराबर आपसे पूछा गया है क्या होगा, प्रतिशत लाभ बराबर पूछा गया क्या होगा। देखिए सौ वस्तुएं मान लीजिए आपने सौ रुपये में एक सौ बीस वस्तुएं खरीदी, ठीक है, और सौ रुपये में आपने कितनी बेच दी, अस्सी बेच दी, तो आपके सौ रुपये तो वसूल हो गए अस्सी वस्तुएं बेचने के बाद। लेकिन वस्तुएं भी आपके पास कितनी बची हैं, चालीस बची हैं, तो यही तो आपका लाभ है, यही तो आपका प्रॉफिट है।
जितने में आपने खरीदी थी उतने में तो आपने बेच दिया, आपका पैसा तो वसूल हो गया, लेकिन अभी 40 वस्तुएं और बची हैं, इनको जब आप बेचेंगे तो आपको लाभ होगा। क्लियर है? कितनी बची हैं आपके पास? 40 बची हैं। कहने का मतलब ये होता है इनका हम दोनों का अंतर कर लेते हैं, अंतर कर लिया 40 आया, ठीक है। और जो विक्रय वस्तु होती हैं उससे करते हैं डिवाइड। विक्रय वस्तु कितनी है आपकी? 80 है, ठीक है। और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे? 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर हो गया? 40 से 80 कटेगा दो बार में, 2 से 100 कटेगा 50 बार में, तो लाभ प्रतिशत कितना हो जाएगा आपका? 50% हो जाएगा। ऑप्शन मैच कीजिए, सी ऑप्शन दोस्तों आपका सही हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? तो ऐसा क्वेश्चन यदि आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप इस क्वेश्चन को 2 से 3 सेकंड में, ज़्यादा से ज़्यादा 4 सेकंड में ही सॉल्व कर देंगे, यदि आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर है तो। करना क्या होता है, दोनों वस्तुओं का कर दीजिए आप अंतर, अंतर कितना आया 40, जो बाद वाली विक्रय वस्तु है उससे कर दो डिवाइड, और प्रतिशत के लिए मल्टीप्लाई कर दो आप 100 से, बस आपका आंसर निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, दो संख्याओं का एलसीएम 210 है तथा एचसीएफ 35 है, यदि एक संख्या 105 हो तो दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। इसका दोस्तों एक फॉर्मूला होता है, यदि आपको नहीं पता तो मैं लिख देता हूं यहाँ पर। फॉर्मूला होता है पहली संख्या, पहली संख्या मल्टीप्लाई में होती है दूसरी संख्या, ठीक है दोस्तों, दूसरी संख्या, क्लियर है, बराबर बराबर होता है एलसीएम, एलसीएम मल्टीप्लाई में एचसीएफ। क्लियर दोस्तों, पहली संख्या दूसरी संख्या एक तरफ, बराबर के इस तरफ एलसीएम और एचसीएफ, ठीक है। पहली संख्या आपकी कितनी दे रखी है, 105 दे रखी है, लिख लिया। मल्टीप्लाई में दूसरी संख्या आपसे पूछी गई है तो दूसरी संख्या की जगह क्या हो जाएगा, एक्स मान लीजिए, बराबर एलसीएम आपको दिया गया है 210 मल्टीप्लाई एचसीएफ आपको दिया गया है 35। यहाँ तक बात क्लियर है। अब देखिए ये बराबर किस पार है, तो 35 से 105 कितनी बार कटेगा, 3 बार कटेगा। क्लियर है। अब 3 से ये कितनी बार कट जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस, मतलब और एक ही जीरो, 70 बारी कट गया, तो x का मान कितना आ गया, 70 आ गया। यही दोस्तों आपकी दूसरी संख्या होगी। क्लियर है। तो दूसरी संख्या क्या है आपकी, 70। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जब आपको पहली संख्या दूसरी संख्या एलसीएम एचसीएफ दिया हो तो ये उसका फॉर्मूला होता है। क्लियर दोस्तों, एक तरफ रखिए आप पहली संख्या दूसरी संख्या बराबर के उस तरफ रखिए एलसीएम और एचसीएफ, बस आपका आंसर निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका, यदि तीन संख्याएं एक अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है तथा उनका योग 10,800 है तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो। ठीक है दोस्तों, तो देखिए तीन संख्या दे रखी है मैं एक अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में, इनका योग कितना है, योग दे रखा है 10,800। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब योग दिया जाए तो अनुपातों का योग करके डिवाइड करना है, अंतर दिया जाए तो अनुपातों का अंतर करके डिवाइड करना है। क्लियर है। तो यहाँ पर योग दिया गया है तो अनुपातों का भी योग कर लो, कितना आ जाएगा, 5 3 8 और 1 9, 9 से कर देंगे इसमें डिवाइड।
ठीक है, मैं बता देता हूँ, जब आपको योग दिया जाएगा तो अनुपातों का योग करके इस योग में डिवाइड, जब अंतर दिया जाएगा तो अनुपातों का अंतर करके डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, अब नौ से ये कितनी बारी कटेगा, नौ से इसे कटा दो, कितनी बारी कट जाएगा, नौ एकम नौ। ठीक है दोस्तों, नौ एकम नौ, एक बचा अठारह, नौ दूनी अठारह हो जाएगा और दो जीरो बचेंगे, मतलब बारह सौ बारी पूरा कट जाएगा। पूछा गया है सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो, तो जो अनुपात में सबसे बड़ा होगा वही सबसे बड़ी संख्या होगी। अनुपात में सबसे बड़ा क्या है, पाँच, यही सबसे बड़ी संख्या होगी, तो बारह सौ का मल्टीप्लाई पाँच से कर दो, बारह पंजे साठ हो जाएगा और दो जीरो मतलब छः हज़ार। ठीक है, जब बारह सौ का मल्टीप्लाई पाँच से करेंगे तो छः हज़ार आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यही दोस्तों आपका सही आंसर है। यदि छोटी संख्या पूछी जाती तो छोटा क्या है अनुपात में सबसे एक है, तो एक से मल्टीप्लाई करते तो बारह का एक में करते बारह सौ, बारह सौ आपका सही आंसर हो जाता। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक ट्रेन 10 सेकंड में एक स्थिर वस्तु को पार करती है, यदि ट्रेन की चाल 25 मीटर पर सेकंड है तो ट्रेन की लंबाई क्या है। लंबाई पूछी गई है, लंबाई का मतलब क्या है, ट्रेन दूरी पूछी गई है। क्लियर है दोस्तों, ट्रेन की लंबाई, इसका मतलब क्या है, दूरी पूछी गई है। तो दोस्तों दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है दोस्तों समय गुणा चाल। क्लियर है दोस्तों, आपको यदि ये फॉर्मूला याद नहीं है दूरी निकालने का तो लिख लेना, याद कर लेना, दूरी बराबर होता है समय बराबर चाल। ठीक है दोस्तों, जैसे मैं आपको बता दूं चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दोस्तों दूरी बट्टे समय। ठीक है, चाल बराबर दूरी बट्टे समय होता है। अब आपसे दूरी पूछी गई है तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, समय गुणा चाल हो जाएगा। क्लियर है, इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब देखिए आपको समय कितना दिया गया है, दस सेकेंड का, तो दस रख दीजिए, मल्टीप्लाई चाल आपको कितनी दी गई है, पच्चीस की दी गई है, तो पच्चीस रख दीजिए, कर दीजिए दोनों का मल्टीप्लाई, पच्चीस एकम के पच्चीस आ जाएगा और एक ही जीरो मतलब दो सौ पचास। तो दूरी आपकी डिस्टेंस कितनी है, डिस्टेंस है आपकी दो सौ पचास की, यही आपका सही आंसर हो जाएगा। इसका मतलब जो ट्रेन की लंबाई है वो कितनी है, ट्रेन की लंबाई है दो सौ पचास मीटर। ऑप्शन चेक करेंगे तो बी ऑप्शन आपका दोस्तों सही हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, दूरी पूछी गई है, लंबाई पूछी गई है, इसका मतलब क्या है, दूरी पूछी गई है। दूरी बराबर समय गुणा चाल होता है। समय आपके पास दस है, चाल आपके पास पच्चीस की है, तो कर दो दोनों का मल्टीप्लाई, दो सौ पचास मीटर आपका आंसर आ जाएगा। तो लंबाई कितनी है ट्रेन की, दो सौ पचास मीटर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।